Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel and PadhRe Chemistry app पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। स्टूडेंट, csir NET का जो एग्जाम हुआ था जुलाई 2024 के अंदर, ये यानी कि 25, 26 और 27 जुलाई को जो एग्जाम हुआ था, स्पेशली केमिस्ट्री का एग्जाम 27 जुलाई को हुआ था, तो उसके रिस्पॉन्स शीट एंड answer key आ चुकी है। हम उस पेपर का डिटेल सॉल्यूशन डिस्कस कर रहे हैं। पेपर सॉल्यूशन का ये हमारा पार्ट नंबर 2 रहेगा। इससे जो पहले पार्ट था पार्ट नंबर 1, उसमें हमने पार्ट बी के यानी कि 2 मार्क्स के इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस का डिस्कशन किया था। तो ये हमारा पार्ट नंबर 2 रहेगा स्टूडेंट, और इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो पार्ट बी के क्वेश्चंस थे, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो 2 मार्क्स के क्वेश्चंस थे, उनका डिस्कशन हम करेंगे। इससे पहले अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो उसको भी जरूर देख लीजिएगा, उससे भी आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टूडेंट शुरुआत करते हैं जुलाई 2024 के एग्जाम के पार्ट बी के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस। उससे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, अगर आप csir NET की तैयारी कर रहे हैं, GATE की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो PadhRe Chemistry app पे कोर्स अवेलेबल है, जिसमें video lecture, test series, previous year paper का सॉल्यूशन, असाइनमेंट वगैरह आपको सब प्रोवाइड किए जाते हैं। इस कोर्स को आप 3 मंथ्स की वैलिडिटी के लिए भी ले सकते हैं, 6 मंथ की वैलिडिटी के लिए भी ले सकते हैं और 1 ईयर की वैलिडिटी के लिए भी ले सकते हैं। तीनों में कंटेंट सेम है, ओनली वैलिडिटी का डिफरेंस, डिफरेंस यहाँ पे रहेगा। ज़्यादा इंफॉर्मेशन के लिए आप इन नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग कोर्सेज। तो स्टूडेंट चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, इसको इजी क्वेश्चन बोला जा सकता है, अगर आपके कंसेप्ट स्ट्रोंग है तो आप इसको अटेम्प्ट कर सकते थे। The pro-, the major product B and C formed in the following reaction. तो मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो ये कह रहा जी बी और सी में क्या प्रोडक्ट बनेगा ये आपको बताना है। स्टूडेंट ये आपको एक अल्कीन नजर आ रहा है और ये आपका MCPBA नजर आ रहा है, तो मेटाक्लोरोपरबेंजोइक एसिड। तो MCPBA, alkene and MCPBA क्या करते हैं, इपोक्सीडेशन की फॉर्मेशन करते हैं। स्टूडेंट इपोक्सीडेशन की फॉर्मेशन करते हैं। तो सबसे पहले आपको जो देखने को मिलेगा, अगर आप एल्कीन की रिएक्शन करवाएंगे MCPBA के साथ तो ये वाला इपोक्साइड बनेगा। अब यहां पे देखिए दो पॉसिबिलिटी दी गई है। एक ये कह रहे हैं कि सीधी इसकी रिएक्शन आप इस न्यूक्लियोफाइल यानी कि बेस के साथ करवाइए, ठीक है। और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि पहले आप इसकी रिएक्शन करवाइए मिथेनॉल के साथ in the presence of HCl।
तो स्टूडेंट देखिएगा, जब आप इसकी रिएक्शन HCl के साथ करवाएंगे तो ये क्या करेगा, जो इपोक्साइड का ऑक्सीजन है ये अपना लोन पेयर डोनेट कर देगा इस H positive को। जैसे ही आप देखेंगे इस टाइप के क्वेश्चंस पहले भी आ चुके हैं नेट में, मतलब एग्जैक्ट ये नहीं था लेकिन इस पैटर्न पे आपसे पूछे जा चुके हैं। तो ये बनेगा जी, सबसे पहले ये बनेगा। अब यहां पे देखिए भाई, अब आपका अटैक होगा किसका, यहां पे जो आपको नजर आ रहा है MEO नेगेटिव। अब न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा स्टूडेंट। अब यहां पे आपके पास दो पॉसिबिलिटी है। एक पॉसिबिलिटी तो एक ये है कि आप इस वाले बॉन्ड को यहां ब्रेक कर दें। अगर आप ऐसा करेंगे, जो मैंने अभी आपको करके दिखाया है, ध्यान दीजिएगा, तो ऐसा करने पे आपको क्या दिखाई देगा कि यहां पे आपका OH लग गया होगा और यहां पे आपका पॉजिटिव चार्ज आ गया होगा, यहां पे आपका पॉजिटिव चार्ज आ गया होगा। यहां पे जो दूसरी पॉसिबिलिटी बन सकती है वो ये हो सकती है कि आप इस बॉन्ड को यहां ब्रेक करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी कहानी की क्या होगा यहां पे। अगर आपने इस बॉन्ड को यहां ब्रेक किया तो यहां पे आपका OH आएगा एंड यहां पे आपका पॉजिटिव चार्ज बनेगा। स्टूडेंट अब ऐसे केस में आपको देखना होता है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन, इस कार्बोकैटायन के पास आपको कितने अल्फा हाइड्रोजन, तीन और तीन छह, और यहां पे भी एक अल्फा हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो इसके पास सेवन अल्फा हाइड्रोजन है और इसके पास सिर्फ और सिर्फ आपका थ्री अल्फा हाइड्रोजन है। यानी कि ये वाला कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है, ये वाला कार्बोकैटायन आपका मोर स्टेबल है। अगर ये कार्बोकैटायन आपका ज्यादा स्टेबल है तो ये जो न्यूक्लियोफाइल होगा वो यहां पे अटैक करेगा, यानी कि ये वाला जो न्यूक्लियोफाइल है ये एस एन वन टाइप का मैकेनिज्म हो गया। क्या हो गया ये आपका एस एन वन टाइप का मैकेनिज्म होगा। और जो आपका प्रोडक्ट यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि ये OH लगेगा यहां पे और ये OME लगेगा यहां पे, और ये आएगा किसके केस में, C के केस में। ये किसके केस में आएगा, C के केस में आपको ऐसा बनता हुआ दिखाई देगा, C आपको ऐसा बनता हुआ दिखाई देगा। आ रही है बात समझ में? दूसरी बात अगर हम करें, डायरेक्ट अगर आप इसकी रिएक्शन न्यूक्लियोफाइल के साथ करवाते हैं तो स्टूडेंट ये एस एन टू टाइप का मैकेनिज्म फॉलो होगा। क्या होगा, एस एन टू टाइप का मैकेनिज्म फॉलो होगा। अब यहां पे देखिए, अब दो पॉसिबिलिटी है, ये वाला यहां से भी अटैक कर सकता है, है ना, और ये वाला आपका यहां से भी अटैक कर सकता है। स्टूडेंट एस एन टू का अटैक वहां से होता है जहां पे स्टेरिक क्राउडिंग कम होती है। यहां पे देखिए स्टेरिक क्राउडिंग ज्यादा है, यहां पे दो दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, यहां पे एक लगा हुआ है, इसलिए जो ओ एम ई अटैक करेगा वो यहां पे और ये वाला बॉन्ड कर जाएगा ऐसे ब्रेक। तो अगर आप इसको समझते हैं तो यहां पे मैं आपको दिखा देता हूं क्या होगा। भाई ये वाला बॉन्ड यहां ब्रेक कर गया तो आपको यहां पे O के ऊपर नेगेटिव चार्ज दिखाई देगा इस जगह पे आपका कौन आ गया, ओ एम ई ने अटैक किया है, क्योंकि ये एस एन टू टाइप का अटैक होगा। और जब आप इसकी रिएक्शन एच पॉजिटिव के साथ करवाएंगे तो आपके पास जो फाइनल आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का वो ये आएगा कि अब यहां पे ओ एच होगा, तो ये आपका बनेगा बी, ये आपका बनेगा बी। तो इस क्वेश्चन में आपसे यही पूछा था कि आप यहां पे बताइए कि बी एंड सी क्या होगा। तो स्टूडेंट सी में ओ एच, देखो जहां पे आपका दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए वहां ओ एम ई लगेगा। ऑप्शन क्या दोनों एक जैसे होंगे क्या? देखो अब ऑप्शंस को चेकआउट कीजिए, यहां पे ये बोल रहा है कि बी और सी दोनों एक जैसे बनेंगे, बिल्कुल भी नहीं, दोनों डिफरेंट बनेंगे। बी और सी दोनों एक जैसे बनेंगे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ओ एम ई यहां अटैक करेगा ऐसा पॉसिबल है नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया बी जो बनेगा, बी में जो आपका ओ एम ई होगा वो यहां पे अटैक करेगा। और ऐसा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number four. इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number four. तो यहां पे देखिए भाई, ये जो बी प्रोडक्ट बना है वो एस एन टू टाइप के मैकेनिज्म से बनेगा एंड जो आपका ए प्रोडक्ट बना है वो एस एन वन टाइप के मैकेनिज्म से बनेगा। वहां पे एसिड था इसलिए पहले आपको ये वाला अटैक देखने को मिलेगा, यहां पे कंसर्टेड मैकेनिज्म होगा, सिंगल स्टेप रिएक्शन होगी, तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का option number four. Option number four is the correct answer. Question number two पे चलते हैं स्टूडेंट। ऐसा क्वेश्चन आपको करवाया जा चुका है, पहले भी पूछा जा चुका है नेट के अंदर ये question. The major product free radical intermediate से रिलेट कर सकते हैं, जहां पे भी आपको टिन हाइड्राइड, ये ट्राई ब्यूटाइल टिन हाइड्राइड और ये आपको नजर आ जाए, ये क्या करते हैं, जो भी आपके पास यहाँ पे है ना, जो भी आपके पास यहाँ पे हेलोजन लगा होगा वो हट जाएगा एंड रेडिकल की फॉर्मेशन हो जाएगी। क्या हो जाएगी स्टूडेंट आपका, यहाँ पे ये आई हटेगा एंड रेडिकल की फॉर्मेशन हो जाएगी। इसके बाद अगर आप ध्यान से देखते हैं क्या होगा, अगर हम इस बॉन्ड की होमोलिटिक क्लीवेज करवा दें, है ना स्टूडेंट, क्या हो सकता है, आप इस बॉन्ड की होमोलिटिक क्लीवेज करवा सकते हैं। अगर आप इस बॉन्ड की होमोलिटिक क्लीवेज करवाते हैं तो आपको क्या दिखाई देगा, ध्यान से देखिएगा, ये basically C double bond O radical आ जाएगा यहाँ पे, एक यहाँ पे है ना इस टाइप से, एक यहाँ पे इस टाइप से, ये ऑलरेडी यहाँ लगा हुआ था। अब देखिए ये रेडिकल एक यहाँ हो गया और ये वाला जो रेडिकल है C double bond O M E लगा हुआ है, ये वाला रेडिकल देखो यहाँ पे भी सी डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है, यहाँ पे C double bond O M E. अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं वो रेडिकल को स्टेबलाइज करते हैं। अब फाइनली आपको क्या करना था स्टूडेंट, इन दोनों रेडिकल को आपस में कनेक्ट कर देना था, इन दोनों, ताकि छह मेंबर की रिंग के यहाँ पे फॉर्मेशन हो जाए। जैसे ही आप इन दोनों को यहाँ पे करते है ना, ऐड करते, तो आपके पास यहाँ पे छह मेंबर की रिंग बन जाती। ये आपका सी डबल बॉन्ड ओ हो गया, इस ये कार्बन तो जुड़ा ही था, इससे नेक्स्ट कार्बन पे आपको क्या देखने को मिलता, C double bond O M E. अभी यहाँ पे फिलहाल रेडिकल आपको जरूर दिखाई दे रहा होगा, लेकिन यहां से जो एच रेडिकल निकलता है इनिशियली वही आपका आके यहां लग जाएगा। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था That is option number first, that is option number first. तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट किया जा सकता था, ऐसे कंसेप्ट आपको पढ़ाए गए हैं, है ना, ऐसे कंसेप्ट आपको कोर्स में काफी अच्छे से पढ़ाए गए हैं, सारी चीजें एक्सप्लेन आपको की गई है बेहतरीन तरीके से। तो ये क्वेश्चन भी अटेम्प्ट हो सकता था, टू मार्क्स का क्वेश्चन था, फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट से आप इसको रिलेट कर सकते थे। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा। यस, इसको थोड़ा सा नए टाइप का क्वेश्चन बोला जा सकता है, स्टीरियो केमिस्ट्री का ज्यादा पूछा नहीं गया था भाई, इस टाइप का क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। आरएस नोमेनक्लेचर पूछा जाता था, बट प्रोकायरलिटी में आरएस नोमेनक्लेचर नहीं पूछा जाता था। अब देखिए इसका आंसर कैसे करेंगे। The correct topicity of HA and HC in the flowing molecule. Student very simple, देखिए क्या करना होता है। अब ये कह रहे हैं भाई HA की टोपोसिटी बताइए क्या होगा। ये रहा जी आपका, ये देखो जहां पे भी आपको क्या दिखा दिया जाए, एक डबल बॉन्ड और एक आपका साइक्लिक रिंग, उसको आप अलीन सिस्टम मान सकते हैं, है ना। देखिए इस कहने का मतलब क्या है भाई, इसको आप ऐसा भी तो लिख सकते हैं ना, ये कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड और यहां पे आपका ये कितने मेंबर की रिंग हो गई, छह मेंबर की रिंग हो गई। इस जगह पे क्या लगा हुआ है, यहाँ क्लोरीन लगा हुआ है, यहाँ पे हाइड्रोजन लगा हुआ है, यहाँ पे देखो ये वाला हाइड्रोजन यहाँ लगा हुआ है और ये वाला आपका ग्रुप ऐसे लगा हुआ है। आई, आई बात समझ में, है ना, अलीन सिस्टम है ये, क्योंकि यहाँ पे देखो एक डबल बॉन्ड और एक रिंग, अगर even number of double bonds हो, इवन नंबर ऑफ रिंग्स हो, एक एक डबल बॉन्ड एक रिंग हो, इवन होने चाहिए, तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलता है भाई, ये आ, मतलब वो अलीन सिस्टम होता है एंड वहां पे जो टर्मिनल पोजीशंस होती हैं वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं। अब ये कह रहा है कि एच ए की प्रोकायरलिटी बताइए क्या होगी। तो स्टूडेंट देखो, अगर मैं एच ए की जगह कुछ रख देता हूं यहाँ पे ग्रुप, फॉर एग्जांपल मैंने एच ए की जगह डी को रख दिया, डी को, ड्यूटेरियम को रख दिया फॉर एग्जांपल, तो क्या होगा भाई, यहां पे ये रहा, ये डबल बॉन्ड, ये आपका ऐसे। अब आपको क्या करना होता है स्टूडेंट, इसमें खास बात क्या होती है ना, एक्सियल कायरलिटी शो कर रहा है ये। एक्सियल कायरलिटी में क्या करते हैं, प्लेनर साइड से एरो डाली जाती है। एक्सियल कायरलिटी में प्लेनर साइड से एरो डाली जाती है। सबसे पहले क्या किया जाता है भाई, यहां पे आप इनको नेमिंग दीजिए अकॉर्डिंग, यहां पे आप इनको नंबरिंग कीजिए अकॉर्डिंग टू सीआईपी रूल। तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है, इसलिए इसको फर्स्ट प्रायोरिटी मिलेगी, यहां पे इसको सेकंड प्रायोरिटी, पहले इन दोनों में से देनी होती है, उसके बाद इन दोनों में से, तो थर्ड प्रायोरिटी इसको मिलेगी एंड आपका जो फोर्थ प्रायोरिटी है वो इसको मिलेगी। फोर्थ प्रायोरिटी जो है आपका वो, एक मिनट भाई थोड़ा सा मैंने गलत लिख दिया यहाँ पे, देखिए एच बी ऊपर लिखा हुआ था तो यहाँ पे इसका मीनिंग एच बी होगा, है ना। यहाँ पे ये जो है ना बेसिकली ये बाय मिस्टेक लिखा गया है, कोई बात नहीं, करेक्ट कर लेते हैं। तो this is H A and this is H B. तो इसी प्रकार देखो अब ये बन जाएगा आपका क्या, ये बन जाएगा आपका एच ए, ये आपका एच ए की जगह क्या लगा दीजिए ड्यूटेरियम, एंड यहां पे आप क्या लगा सकते हैं, थोड़ा सा करेक्शन करना पड़ेगा, तो ये आपका एच बी हो गया है ना, और ये आपका ड्यूटेरियम हो गया। आई बात समझ में? तो अब देखो यहां से वन टू, तो थर्ड प्रायोरिटी देनी पड़ेगी इसको, थर्ड प्रायोरिटी देनी पड़ेगी इसको, और फोर्थ प्रायोरिटी जाएगी इसको। अब आप देख सकते हैं फोर्थ प्रायोरिटी डैश पे है एंड वन टू थ्री के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है। फोर्थ प्रायोरिटी डैश पे है, वन टू थ्री के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, तो ये फिर आपका आर कॉन्फ़िगरेशन होगी, ये फिर आपका आर कॉन्फ़िगरेशन होगी। इसीलिए बोला है कि जो एच ए है वो प्रो आर होगा, एच ए जो है वो प्रो आर होगा। सेम देखिए स्टूडेंट, यहां पे आपसे पूछा एच सी के बारे में। अगर मैं यहां पे क्या करता हूं, कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड ये रहा, अगेन यहां पे आपका क्लोरीन आ गया, ये आपका हाइड्रोजन आ गया। एच सी की जगह अब आपको ड्यूटेरियम रख देना है, एच सी की जगह आप कोई भी यहाँ पे आप और एटम रख लें एक बार, ठीक है। ये एच डी और ये आपका एच सी की जगह हमने ड्यूटेरियम रखा, तो वही आप नेमिंग कीजिए फर्स्ट प्रायोरिटी, क्योंकि देखिए प्लेनर साइड से एरो डाली जाती है, उसके बाद इन दोनों को फर्स्ट प्रायोरिटी दो, ये फर्स्ट हाईएस्ट एटॉमिक नंबर, ये सेकंड, ये थर्ड प्रायोरिटी जाएगी और ये फोर्थ प्रायोरिटी जाएगी। अगेन आप देख सकते हैं फोर्थ प्रायोरिटी डैश पे है एंड वन टू थ्री के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, एंड वन टू थ्री के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, तो ये भी आर कॉन्फ़िगरेशन होगी, इसको भी हम प्रो आर कॉन्फ़िगरेशन बोल सकते हैं। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number first. इसके लिए आपको आर एस नोमेनक्लेचर का तो आइडिया होना ही चाहिए था, साथ में आपको यह पता होना चाहिए था कि जहां पे अगर एच ए की पूछा है तो दूसरा जो हाइड्रोजन है उसको फोर्थ प्रायोरिटी मिलेगी। इसकी जगह तो हम कुछ रख के देखेंगे ना, सब्स्टिट्यूशन मेथड जो पढ़ाया जाता है आपको टोपोसिटी में, ठीक है। तो हाँ बिल्कुल ये बोला जा सकता है कि ये नए टाइप का क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन पूछा नहीं है। अगर आपको आइडिया था, आपने कहीं पढ़ा है तो आप इसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते थे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ओके, आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा स्टूडेंट। यस, ये क्वेश्चन बिल्कुल आपको मैंने लेक्चर्स में करवाया था, आपको मैं रेफरेंस दिखाऊंगा मेरी पीडीएफ का, और इसको मैंने काफी अच्छे से कवर किया था। ये आपका जो कैरोथर्स बुक है उसमें भी मेंशन किया गया है, कैरोथर्स बुक में आपको इसका मिल जाएगा। The correct statement about Diels Alder reaction, the correct statement about Diels Alder reaction of furan. देखिए ये कह रहा है कि आपके पास एक फ्यूरान है, ठीक है, this is furan जो कि एक डाइइन के तौर पे काम करेगा, और एक आपके पास मैलिक अनहाइड्राइड है। एक आपके पास क्या है यहाँ पे भाई, बेसिकली ये सी डबल बॉन्ड ओ, ये आपका सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, ये डबल। तो ये डाइइन के तौर पे काम करता है और ये डाइनोफाइल के तौर पे काम करता है। तो ये एक डाइल्स एल्डर रिएक्शन है। अब ये कह रहे हैं जो प्रोडक्ट बनेगा वो किस टाइप का हुआ स्टूडेंट। बेसिकली जो प्रोडक्ट बनता है ना वो एंडो प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबलाइज होता है, एंडो प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबलाइज होता है। ये बात समझ में आई? मोस्ट ऑफ the cases में आप देखेंगे मोस्ट ऑफ द केसेस में आपका एंडो ज्यादा स्टेबलाइज होता है, बट ये एक एक्सेप्शन होता है और इसमें एक्सो प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबलाइज होता है, इसमें एक्सो प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबलाइज होता है। आइए मैं आपको रेफरेंस दिखाता हूं स्टूडेंट। पहले ये देखिए, आपको लेक्चर्स में पढ़ रहे केमिस्ट्री पे जो कोर्स है नेट के लिए, उसकी पेरीसाइक्लिक की क्लास नंबर 6 है, और ये मैं क्लास 3-4 महीने पहले मैंने ली थी, पेरीसाइक्लिक की क्लास नंबर 6, और उसमें डाइल्स एल्डर का जो पार्ट 2 है, है ना, और डाइल्स एल्डर का पार्ट 2 में साइक्लोएडिशन का 3 वाला पार्ट। तो इसमें देखिए मैंने आपको रेफरेंस दिया था, बिल्कुल सेम टू सेम यही रेफरेंस, कैरूथर्स बुक का रेफरेंस, ये आप देख सकते हैं स्टूडेंट। ये देखिए पेज नंबर पता नहीं कौन सा है, आप देख लो 8 नंबर पे, this is furan and this is maleic anhydride. बोला कि जब आप इसके डाइल्स एल्डर रिएक्शन करवाएंगे, exo is the major product. देख लीजिए स्टूडेंट, स्पेशली मेंशन किया गया था यहाँ पे, और देखो हाईलाइट करके लिखा मैंने, दिस इज एक्सेप्शन। भाई एक्सेप्शन होता है क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखेंगे मोस्ट ऑफ द केसेस में endo product is the major product. आपको यह पढ़ाया जाता है कि जो एंडो प्रोडक्ट होता है वो मेजर प्रोडक्ट होता है, अगर आप बाकी सब में देखेंगे, बट यहां पे आप समझते हैं इसको तो यहां पे एक्सो प्रोडक्ट इज द, ये देखिए एक्सेप्शन में आपको स्पेशली पढ़ाया गया था। तो एक्सेप्शन देखिए यहाँ पे, this is furan, this is maleic anhydride. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों के दोनों हाइड्रोजन नीचे की तरफ है और ये वाला जो मैलिक एनहाइड्राइड है ये ऊपर की तरफ है, इसलिए एक्सो प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट होता है, ये एक्सेप्शन होता है। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था, ये एंडो प्रोडक्ट नहीं स्टेबलाइज, मतलब मेजर प्रोडक्ट बनता है यहाँ पे, है ना, एंडो नहीं बनेगा, एक्सो बनेगा। और formation of thermodynamically controlled. Student अगर प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी पूछी जाए ना, कौन सा प्रोडक्ट मेजर है, उसमें ज्यादातर रोल आपको थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी का देखने को मिलेगा। रेट की बात आए तो वो बात अलग होती है, लेकिन अगर आप यहाँ पे पूछ लेते भाई इसकी इतनी परसेंट है, मतलब परसेंटेज तो ठीक है, लेकिन जो आपका यहाँ पे एक्सो प्रोडक्ट होता है वो उसको एक्सप्लेन किया जाता है थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड, थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी से उसको एक्सप्लेन किया जाता है। काइनेटिकली कंट्रोल्ड का यहाँ पे कोई रोल नहीं होता। देखिए हाफ इंफॉर्मेशन मैं बोल सकता हूं कि यहाँ पे आपको करेक्ट दी गई थी, है ना, लेकिन जो ये प्रोडक्ट होता है ये आपका थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी की वजह से होता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 3। तो मैं बोल सकता हूं कि यहां पे दो ऑप्शंस आपका इजीली एलिमिनेट हो जाते हैं। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने एंडो वाला प्रोडक्ट लगाया होगा क्योंकि ज्यादातर जो आपका यहाँ पे प्रोडक्ट बनते हैं वो एंडो मेजर होते हैं, बट ये एक्सेप्शन था और मैंने आपको क्लास में एक्सप्लेन किया था, कैरूथर्स बुक का ये रेफरेंस है। Question number 5 totally new question है, है ना, totally new question, unexpected question. इस बार Organic Chemistry में अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन खूब पूछे गए हैं, खूब। तो this is totally unexpected question, ठीक है, ऐसा नहीं पूछा जाना चाहिए। तो आइए थोड़ा सा एक बार लिंक करके देखते हैं कि कैसे इसको सोल्व किया जा सकता है, और इसका रेफरेंस भी मैं आपको बताता हूं कि किस बुक में लिखा हुआ है।
The corresponding bond angle theta, ये जो एंगल देख पा रहे हैं theta, and bond length D, ये वाली बॉन्ड लेंथ पूछ रहा है आपसे, बताइए कि क्या होगी। स्टूडेंट आप सभी को पता होगा जो ये एस बी एफ फाइव होता है ये क्या होता है भाई, एक काफी अच्छा लेविस एसिड होता है। तो ये क्या करेगा यहाँ, ये पहली बात तो this is like that adamantane, ये भाई एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही होगी, ये आपको यहाँ पे एक एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर नजर आ रही है, है ना, और ये एडमेंटेन ही होता है। इसको यहां से कनेक्ट कीजिए, इसको यहां से कनेक्ट कीजिए, इसको यहां से, और यहां पे आप ये वाला ग्रुप लगा दीजिए, ये रहा। देखिए अब बात यह है कि यहाँ पे ठीक है मिथाइल लगा हुआ है, वेरी गुड, यहाँ पे भी मिथाइल लगा हुआ है और इस पोजीशन पे भी आपका मिथाइल लगा हुआ है। अब जब इसने एस बी एफ फाइव इस एफ नेगेटिव को अपने पास बुलाएगा क्योंकि काफी अच्छा लेविस एसिड है, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पे क्या बन जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। और आप सभी को पता है, देखिए पहले इसकी जो हाइब्रिडाइजेशन थी यहाँ पे वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन थी, अब इसकी जो हाइब्रिडाइजेशन हो गई है वो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन हो गई है। क्या हो गई है यहाँ पे, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे अब इसकी हो गई है। अब देखो क्या हुआ, पहली बात तो आप सभी को पढ़ाया जाता है अकॉर्डिंग टू ब्रिडेट्स रूल, है ना, अकॉर्डिंग टू ब्रिडेट्स रूल कि भाई आपका ब्रिज हेड पोजीशन पे कार्बोकटायन अनस्टेबल होता है, ब्रिज हेड पोजीशन पे कार्बोकटायन डीस्टेबलाइज होता है। बट यहाँ पे देखो भाई एडमेंटेन में यहाँ पे काफी अच्छा आपको क्या दिख रहा है, स्पेस दिख रहा है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी बन सकती है। अब देखो यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन दी गई है इसके रेफरेंस में, वो दिया गया है इसको हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेट करके, इसको हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेट करके इसकी एक्सप्लेनेशन दी गई है। आइए मैं आपको इसका रेफरेंस दिखाता हूं, बुक का नाम बताता हूं, पेज नंबर बताता हूं और फिर हम समझेंगे ये रहा। तो स्टूडेंट बुक का नाम है सुपर एसिड केमिस्ट्री, बुक का नाम है सुपर एसिड केमिस्ट्री, जी के सूर्या प्रकाश, और उसके पेज नंबर 118, पेज नंबर 118 पे ये वाला लिखा हुआ है। एग्जैक्ट तो ये नहीं है बट काफी हद तक सिमिलर है। तो आप ये देख सकते हैं। पहली बात ये देखिए भाई, जब ने, जब आपने इसकी रिएक्शन करवाई होगी इसके साथ तो यही बन गया होगा, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो ये थीटा, थीटा पूछ रहा है और ये डिस्टेंस बिल्कुल सेम टू सेम ये है। एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। तो यहां से आप शुरुआत कीजिए इसकी, यहां से आप शुरुआत कीजिए। तो देखिए the x-ray, sorry the x-ray structure of 3 5 7 trimethyl adamantane 1 allyl cation, यानी कि ये वाली जो स्ट्रक्चर दिख रही है, हैज डिटरमाइंड बाय this. तो यहां पे बोला गया कि जो the carbon alpha and beta bond distance, अगर कार्बन अल्फा बीटा की बात करें तो इसकी जो बॉन्ड डिस्टेंस होती है वो होती है 1.439 एंगस्ट्रॉम। बट स्टूडेंट आपसे एग्जामिनर ने ये वाला डिस्टेंस पूछा था, ये वाला नहीं पूछा था, ठीक है। तो यहां पे आप देख सकते हैं इज स्लाइटली शॉर्टर, ये कह रहा है कि जो ये वाली बॉन्ड लेंथ होती है ना, ये वाली, ये शॉर्टर होती है, है ना, शॉर्टर होती है। लेकिन अब देखो यहाँ पे जो beta and gamma bond length है वो कितनी है, 1.610 एंगस्ट्रोम। तो यहाँ पे देखो this is, this is beta gamma, ये वाली जो बॉन्ड लेंथ वो कितनी गिवन है स्टूडेंट, 1.612 एंगस्ट्रोम। और ये वाली बॉन्ड लेंथ क्या हो गई है यहाँ पे, ये वाली बॉन्ड लेंथ कम है, 1.4 है। बॉन्ड लेंथ कम होने का मतलब है बॉन्ड ऑर्डर बढ़ गया। देखो इसको आप ना ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं भाई, पहले एस करेक्टर, पहले sp3 hybridisation थी तो इसमें भी ट्वेंटी, अ, 25 का एस करेक्टर था, इस बॉन्ड में भी, इसमें भी 25 का एस करेक्टर था, इसमें भी 25 का एस करेक्टर था। जैसे ही sp2 hybridisation आई, यहां इस बॉन्ड में परसेंटेज एस करेक्टर इंक्रीज कर गया। अगर परसेंटेज एस करेक्टर इंक्रीज कर गया तो बॉन्ड लेंथ डिक्रीज कर जाएगी, बॉन्ड लेंथ डिक्रीज कर जाएगी। आई बात समझ में आ रही है? बात समझ में? ठीक है। अब देखिएगा आगे, है ना, अब आगे देखते हैं भाई, इसमें मैं आपको एक्सप्लेनेशन देता हूं, लेकिन इनका अप्रोच बताऊंगा क्या, ये तो जस्ट मैं बता रहा हूं। Is somewhat longer, ये बोला है कि जो बीटा और गामा है ना, ये जो बीटा गामा देख रहे हैं बॉन्ड लेंथ, ये लॉन्गर होती है, लॉन्गर है ना। The corresponding reference value, जो रेफरेंस नॉर्मल जो वैल्यू होती है वो कितनी होनी चाहिए, 1.5 के पास होनी चाहिए। This support, यहां से देखिए ये इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन दी गई है। This supports the carbon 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 hyper conjugation in bridgehead adamantane adamantyl cation. तो ये बता रहा है कि बेसिकली ये सपोर्ट करता है हाइपर कॉन्जुगेशन के फिनोमिना को, ये सपोर्ट करता है हाइपर कॉन्जुगेशन। ये जो कार्बन कार्बन का जो सिग्मा सिग्मा बॉन्ड है, ये क्या करेगा, इसके यहाँ पे अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डोनेट करेगा, इसके यहाँ पे अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डोनेट करेगा, ठीक है। तो ये रहा the sp2 carbocationic centre has pyramidal structure, तो sp2 hybridisation आ गई एंड ये बोला गया। अब देखो आगे angle, the the unusual geometry of the cation center is also indicated that beta alpha beta, ये वाला एंगल, बीटा अल्फा, ये वाला जो एंगल है वो sp2 hybridisation है, है ना, sp2 hybridisation है, तो कितना होना चाहिए, 120 डिग्री के करीब होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में ये होता है 117.9 डिग्री। दूसरा एंगल देखिए, alpha beta gamma, alpha beta gamma, ये जो बॉन्ड एंगल है ये 99.7 डिग्री आ रहा है, 99.7 डिग्री आ रहा है। स्टूडेंट देखो इसको भी आप, अ, थोड़ा बहुत रिलेट करेंगे। The bridgehead होमो, ये, ये अलग आ गया, बस यहां तक इसकी एक्सप्लेनेशन दी गई है। देखिए भाई, पहले बात तो इसको हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेट करने की कोशिश की है, ठीक है, आ रही है बात समझ में। और दूसरा इसका जो एंगल, तो यहाँ पे दोनों चीजों का आपको रेफरेंस मिल गया, बुक का नाम मैंने आपको बता दिया, आप देख सकते हैं सुपर एसिड केमिस्ट्री। तो यहाँ पे देखो बॉन्ड लेंथ कितनी बताई थी मैंने आपको, बॉन्ड लेंथ मैंने आपको कितनी बताई थी यहाँ पे, बॉन्ड लेंथ थी 1.612, तो 1.6 देखो यहाँ तो 1.4 है, यहाँ तो 1.4 है, इसको हटाइए, इसको हटाइए, तो यहाँ पे 1.6, 1.6। एंगल मैंने कितना बताया 99.7 डिग्री, कितना 99.7 डिग्री। तो क्या करेक्ट आंसर आ जाएगा स्टूडेंट इस क्वेश्चन का? जो करेक्ट आंसर आना था that is option number first, that is option number first. देखिए स्टूडेंट अगर बात करें ना यहाँ पे ये जो एंगल, यहाँ हाइब्रिडाइजेशन तो sp3 ही है, sp3 का बॉन्ड एंगल 109 डिग्री के आसपास होता है, लेकिन परसेंटेज एस करेक्टर बढ़ने से, परसेंटेज एस करेक्टर बढ़ने से यहाँ पे कुछ न कुछ आपका इसमें हुआ है, या फिर आप इसको हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेट करके लिख सकते हैं। अगेन अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं पूछा गया है ना, ऐसा कोई कंसेप्ट पढ़ाया नहीं जाता है स्टूडेंट्स को, तो इसको अनएक्सपेक्टेड बोला जा सकता है, इसको आप स्किप कर सकते थे। अगर आप कोई और कंसेप्ट लगाते तो कंफ्यूज आप हो सकते थे, बैंड रूल लग सकता है, लेकिन यहाँ पे भाई ब्रिज हेड पोजीशन पे कार्बोकैटायन का भी कोई रोल है, तो यहाँ पे फिलहाल इस बुक में जो एक्सप्लेनेशन दी गई है वो हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेट करके दी गई है। क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा option number first. Question number six, question number six again unexpected question. हालांकि इसका रेफरेंस आपको जरूर मिलेगा क्लेडन बुक में, लेकिन स्टूडेंट कॉमनली पढ़ाई नहीं जाती हैं ऐसी चीजें, ठीक है। तो आइए देखते हैं। In the following dithiane the correct statement about acidity of HA and HE, जो एक्सियल पे प्रोटॉन है और जो इक्वेटोरियल पे प्रोटॉन है, the reason of stability of carbanion formed by the deprotonation is. तो स्टूडेंट इसका रेफरेंस आपको मिलेगा क्लेडन बुक में। क्लेडन बुक में मैं आपको पेज नंबर भी अभी बता देता हूं। तो ये डाईथाइन है। अब देखो इसके पीछे स्टूडेंट काफी चीजें सोच सकते थे भाई। देखो एक चीज ये सोची जा सकती थी भाई, यहाँ पे देखो आप ऐसा सोच सकते थे, लेकिन एग्जैक्ट तो रेफरेंस बताएगा भाई आपको क्या है, रेफरेंस क्या कहता है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता भाई आपका रेफरेंस आपको क्या बोल रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती थी, स्टूडेंट ऐसा सोच सकते थे, क्या सोच सकते थे भाई, आइए मैं बताता हूँ। ये यहाँ देखो कुछ स्टूडेंट ऐसा सोच सकते थे कि एच ई जैसे ही यहां से आपका प्रोटॉन निकलेगा यहाँ पे नेगेटिव चार्ज बनेगा और इस सल्फर के पास होता है vacant d orbital, vacant d orbital, तो आपको यहाँ पे बैक बॉन्डिंग देखने को मिलेगी और जिसकी वजह से ये वाला एनायन काफी ज्यादा स्टेबलाइज होगा। और ऐसी एक्सप्लेनेशन गिवन भी थी, जैसे ये रहा H A is more acidic, axial carbanion is delocalized into empty 3d orbital of the sulphur. ऐसा बिल्कुल सही लग रहा है कि ऐसा हो सकता है, बट एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन आपको मिलती है रेफरेंस से, और इसका रेफरेंस है आपका और भी बहुत सारी बुक्स में हो सकता है, बट मैं आपको क्लेडन बुक का रेफरेंस दिखाता हूं।
तो भाई पहली बात, इसका जो आंसर बोला गया है वो ऑप्शन नंबर 2 बोला गया है कि H E is more acidic, ये इक्वेटोरियल वाला प्रोटॉन ज्यादा एसिडिक होता है। Equatorial carbanion is delocalised into sigma star orbital of C S bond, बिल्कुल सही है स्टूडेंट। आपको पहले तो आप पेज, पहले तो चैप्टर का नाम नोट कर लीजिए। ये भाई अगेन मैं कहूँगा आपका जो क्लेडन बुक है उसका रेफरेंस है, क्लेडन बुक का रेफरेंस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सल्फर स्टेबलाइज्ड एनायन, तो एक चैप्टर है, आप देखेंगे पेज नंबर पे चले जाना, 661 नंबर पेज है, 661 नंबर पेज है, वहाँ पे आपको प्रॉपर इसके बारे में रेफरेंस मिल जाएगा। ये रहा जी रेफरेंस, आइए पढ़ते हैं क्या कहा गया है। Anion stabilization by adjacent sulfur. It was long thought that delocalization into sulfur's empty d orbital provided in the anion stabilization required. But theoretically, work in the last 20 years so suggested that may not the case. तो भाई पहले सोच रहे थे कि ऐसा होता है कि सल्फर का वैकेंट डी ऑर्बिटल करता है। अब यहाँ पे बताया गया है thus ab initio calculation suggested that CS bond in this is longer than this. The converge would be true if delocalization into sulfur's d orbital were important. अब यहाँ पे आपका यहाँ से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। Delocalization would be shorten the bond because it would partial double bond character. देखो ये, ये बता रहे हैं भाई, अगर, अगर यहाँ पे ऐसा हो रहा है जैसा कि आप बता रहे हैं कि वैकेंट डी ऑर्बिटल में जाएगा तो यहां पक्का ही डबल बॉन्ड आएगा, डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा, तो इससे ये वाली जो बॉन्ड लेंथ है वो शॉर्टर होनी चाहिए, शॉर्टर होनी चाहिए, बट एक्सपेरिमेंटली ऐसा नहीं मिला। तो ये तो बात बता रहे हैं, तो एक्सपेरिमेंटली ऐसा नहीं मिलता। More likely as an additional factor is delocalization into sigma star orbital of CS bond on the other side of sulfur atom. The equatorial proton of diethane, जो कि आपका 662 नंबर पेज पे भी है, है ना, is more acidic, is more acidic than axial one. The equatorial anion is more stable because it is delocalized into CS bond sigma star orbital. मिल गई एक्सप्लेनेशन, मिल गया reference, reference Clayden book page number 661। तो यहाँ पे ये बताया गया है, यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली रेफरेंस के अकॉर्डिंग आपको बात करनी है। तो ये देखो कि यहाँ पे ये वाला जो प्रोटॉन है, इसका जो सिग्मा स्टार होता है, सीएस बॉन्ड का जो सिग्मा स्टार, वहाँ पे ये डोनेट करेगा और ये ज्यादा स्टेबलाइजेशन होगा, ये ज्यादा स्टेबलाइज होगा। आपको बात समझ में आई, आपको रेफरेंस समझ में आया। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था, H E is more acidic, equatorial carbanion is delocalized into the sigma star orbital of CS bond.
Again reference based question है स्टूडेंट, आप कितने क्वेश्चन पढ़ लेंगे रेफरेंस बेस, नहीं पढ़े जा सकते, है ना। तो अगेन मैं कहूँगा अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। हाँ, अगर कंसेप्ट से रिलेटेड या कोई प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया हुआ होता तब भी टीचर्स इसको पढ़ाते, एक्सप्लेन करते। कितने रेफरेंस पढ़ लेंगे, ऐसे आपको हजारों रेफरेंस मिल जाएँगे सिर्फ एक क्लेडन की बुक में। इसके अलावा आपको और भी बहुत सारी बुक्स पढ़नी पड़ सकती हैं अलग-अलग रेफरेंसेस को लेके। Again unexpected question, but, but अब इसको आप ध्यान रखिएगा, हो सकता है फ्यूचर में गेट एग्जाम में या आने वाले नेट एग्जाम में फिर से इसको रिपीट किया जाए। Option number two is the correct answer. Question number seven पे चलते हैं। अगेन स्टूडेंट, इस टाइप का क्वेश्चन लास्ट टाइम भी पूछा गया था लास्ट ईयर में, तो वैसा ही है, या इसका भी आपका जो रेफरेंस अवेलेबल है वो क्लेडन बुक में अवेलेबल है। The major product formed in the following reaction. तो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट क्या होगा स्टूडेंट? सबसे पहले तो ये यहाँ अटैक करेगा आई, इस ये डबल बॉन्ड इसके ऊपर अटैक करेगा, और यहाँ पे देखो अगर ये पीएच एंड ये आपका ट्राई मिथाइल सिलिकॉन वाला जो कंपाउंड, ये अगर आमने सामने है तो यहाँ पे आई लगेगा और वो भी आमने सामने आएगा। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा that is option number first. इसका जो करेक्ट आंसर आएगा that is option number first. आइए मैं एक्सप्लेन करता हूं, मैं आपको रेफरेंस दिखाता हूं। Student again this is Clayden book reference, ये आपका क्लेडन बुक में अवेलेबल है। क्लेडन बुक का चैप्टर नंबर सत्ताईस, चैप्टर नंबर सत्ताईस में जाइएगा, जिस चैप्टर का नाम है sulphur silicon phosphorus in organic chemistry. Page number छह सौ चौहत्तर पे जाइएगा, वहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है। देखो ये वाला जो पीएच है और ये वाला जो ग्रुप है ये आमने सामने है, यानी कि ई टाइप का आइसोमर है, क्योंकि ये यहाँ फर्स्ट प्रायोरिटी, ये यहाँ सेकंड प्रायोरिटी, ये यहाँ फर्स्ट प्रायोरिटी, ये यहाँ सेकंड प्रायोरिटी। अगर फर्स्ट प्रायोरिटी फर्स्ट के सामने होती है, अब ये कह रहा है अगर आप इसकी रिएक्शन किसी इलेक्ट्रोफाइल के साथ करवाएँगे तो आपको ई आइसोमर ही मिलेगा, आपको ई आइसोमर ही मिलेगा, ठीक है। ये कह रहा है अगर जेड आइसोमर होता तो जेड ही प्रोडक्ट बनता। अब इसका प्रॉपर मैकेनिज्म भी मिल जाएगा स्टूडेंट आपको, ये देख सकते हैं। सबसे पहले इस डबल बॉन्ड ने इस इलेक्ट्रोफाइल पे अटैक किया है, है ना। सबसे पहले आप क्या देख सकते हैं, यहाँ पे जो ये आपको नजर आ रहा है ई विनाइल सिलेन, इसने इसके ऊपर अटैक किया, ठीक है। अब यहाँ पे जब इसने इसके ऊपर अटैक किया होगा तो यहाँ कार्बोकैटायन बन गया होगा, ये रहा कार्बोकैटायन, और यहाँ पे क्या लग गया होगा, एक हाइड्रोजन ऑलरेडी था, ये सिलिकॉन और ये वाला हाइड्रोजन, ये बना चाहिए। अब यहाँ पे इसको रोटेट करेंगे ताकि क्या कर, देखो अब हमें ये पता है स्टूडेंट, यहाँ पे अगर आपका ये वाला ग्रुप यहाँ है, है ना, इस ई को आपने क्या, इस, इसको इस तरीके से लेके जाना है इस ग्रुप को, ताकि हाइपर कॉन्जुगेशन की पॉसिबिलिटी, मतलब डोनेशन होना भाई एंटी पेरिप्लेनर। तो ये वाला ग्रुप अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ डोनेट करके और यहाँ से चला जाएगा, तो इसको आपने यहाँ लेके आना पड़ेगा। इसको अगर आप यहाँ लेके जाओगे तो ई आपका यहाँ आ जाएगा, तो ये स्टेबलाइज्ड बाय बीटा सिलिकॉन, ये बीटा सिलिकॉन से स्टेबलाइज होगा, तो यहाँ पे ही आपको ई देखने को मिलेगा, ई देखने को मिलेगा। आ रही है बात समझ में स्टूडेंट? इसका एग्जैक्ट आप देख सकते हैं, ये रहा जी, सेम टू सेम यही क्वेश्चन पूछा था आपसे।
ये देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई आर वन लगा हुआ था तो सिर्फ इसको हटाइए और इसी जगह पे आप क्या लगा दीजिए, आई लगा दीजिए, इसी जगह पे आई लगा दीजिए। तो स्टूडेंट होप कि आपको समझ में आ गया होगा। हमें जस्ट सिंपल क्या करना था, यहां से बस इस ग्रुप को, ये आपका पीएच हो गया, पीएच, ये आपका डबल बॉन्ड, यहाँ पे आई लगाना था। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number first. E type का अल्कीन ई वाला प्रोडक्ट देगा, जेड टाइप वाला जेड टाइप का प्रोडक्ट देगा। Option number first is the correct answer. Option number first is the correct answer. Question number eight देखिएगा स्टूडेंट, इसको आप रिलेट कर सकते हैं एनोमेरिक इफेक्ट, जो कि आपको स्टीरियो केमिस्ट्री में एक्सप्लेन किया गया था। The major product formed in the following reaction is, student ये आपका क्या है, पीटीएसए, पैराटोल्विक सल्फोनिक एसिड, है ना, पैरा पैराटोल्विन सल्फोनिक एसिड इसको बोला जाता है। और जब आप इसकी, ये बेसिकली क्या है, पीटीएसए क्या होता है, पैराटोल्विन सल्फोनिक एसिड, ये एसिड है। तो ये एसिड क्या करेगा भाई, सबसे पहले यहां पे आपका ये बनाएगा, अब ये अटैक करेगा यहां पे, ठीक है, इसी प्रकार अब ये प्रोडक्ट बनेंगे अलग अलग, ठीक है। अब मेन जो खेल है यहाँ पे वो सारा खेल है आपका एनोमेरिक इफेक्ट का। किसका खेल है सारा, anomeric effect. Student according to anomeric effect, anomeric effect क्या बोलता है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी भाई एनोमेरिक इफेक्ट मैंने अच्छे से पढ़ाया था, बट ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल था, उसके पीछे मैं आपको रीजन बताता हूं। मान लीजिए भाई यहाँ पे आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन से जो नेक्स्ट कार्बन, मतलब ऑक्सीजन से जो नेक्स्ट हेलोजन होगा उसको आपने एक्सियल पोजीशन पे लगाना होता है। किस पे लगाना होता है, एक्सियल पोजीशन पे। ये बोलता है कौन आपका एनोमेरिक इफेक्ट। देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन है और इससे जो नेक्स्ट क्लोरीन है उसको आप लगाइएगा एक्सियल पोजीशन पे, ज्यादा स्टेबलाइज होता है। क्यों, अगर ऊपर सिग्मा है तो नीचे क्या होता है, यहाँ पे सिग्मा स्टार, और ये क्या करेगा, इसका जो लोन पेयर वो नीचे है, है ना, तो ये क्या करता है, ये इसको कोऑर्डिनेट करता है, स्टेबलाइज करता है। तो according to anomeric effect oxygen से जो नेक्स्ट कार्बन होगा उस पे जो आपका सब्स्टिट्यूएंट आना वो उसको आप एक्सियल लगाइए, ताकि यहां पे ये वाला डोनेशन पॉसिबल हो जाए और इसकी वजह से कंपाउंड में स्टेबिलिटी आ जाए। अब मेन प्रॉब्लम ये आती थी कि भाई इसमें स्टूडेंट्स को आइडिया नहीं लगा कौन एक्सियल पे है कौन इक्वेटोरियल पे है। देखो ऑप्शन नंबर टू को इजीली एलिमिनेट किया जा सकता है। देखो ये वाला यहां है तो ये तो इक्वेटोरियल हो गया भाई, इक्वेटोरियल लगाना कहां था, एक्सियल पे, ये तो साफ साफ नजर आ रहा है। अगर आप इस चेयर फॉर्म में देखेंगे तो दिस इज इक्वेटोरियल पोजीशन, और देखो ये तो काफी खतरनाक भी लग रहा है, दो ऑक्सीजन के लोन पेयर काफी क्लोज आ गए हैं, this is highly unstable, this is highly unstable, हटाइए इसको। इसी प्रकार देखो यहां पे आपको जरूर दिख रहा है कि दिस इज एक्सियल, आपको ये लग रहा है कि एक्सियल है ये, ठीक है। अभी मैं आता हूं इसके ऊपर। अब यहां पे मेन जो प्रॉब्लम आई है इसका जो पहले तो आंसर देख लेते हैं क्या भाई। देखो अब आपको ये तो लग गया कि ये एक्सियल है, बट देखो अब इसी को मैं एक बार, एक बार मैं इसको कॉपी करता हूं, फिर मैं आपको दिखाता हूं, देखना अभी इसके बारे में आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी।
ये देखिए, ये ऑप्शन फर्स्ट ही है, ऑप्शन फर्स्ट है। अब देखो इसको मैं रोटेट करता हूं। अब अगर मैंने इसको रोटेट किया, नीचे वाले रिंग पे फोकस कीजिएगा, यस देखिए अगर आप ऐसा देखते हैं, इसको मैं रिंग नंबर वन बोल देता हूं, चेयर फॉर्म वन बोल देता हूं इसको, सॉरी भाई थोड़ा सा अपना, यस इसको मैं क्या बोल देता हूं वन, ठीक है, इसको मैं क्या बोल देता हूं टू, है ना, आई बात समझ। तो मैंने क्या किया, अब इसको रोटेट कर दिया, तो ये अपनी टू है, ये अपनी टू है और ये अपनी वन है। तो देखो जब आप ऐसा देखते हैं तो वन के लिए वन चेयर फॉर्म में ये लग रहा है कि एक्सियल है, ठीक है, ये लग रहा है कि एक्सियल है, ठीक है। लेकिन जब आप टू नंबर के लिए देखेंगे, टू नंबर के लिए तो ये ऑक्सीजन कैसा दिख रहा है, टू नंबर के लिए ये वाला ऑक्सीजन कैसा दिख रहा है, इक्विटोरियल। कैसा दिख रहा है, इक्विटोरियल। इसका मतलब स्टूडेंट यहां पे देखिए, अगर दोनों के दोनों एक्सियल पे होंगे तो हाईली स्टेबलाइज, तो ये आपको एक्सियल दिख रहा है, लेकिन इस पर्टिकुलर रिंग के लिए ये वाला तो इक्विटोरियल है, ये वाला तो इक्विटोरियल है। आ रही है बात समझ में, है ना, आ रही है ना बात समझ में आपको? तो ऐसा भी स्टेबलाइज ये नहीं होगा। अब इन दोनों में से देखना, देखो इस रिंग के लिए अगर आप देखेंगे, इस रिंग के लिए ये एक्सियल है और इस रिंग के लिए ये बेसिकली आपका कैसा हो जाएगा। अब इसका जो आंसर दिया गया था वो देखते हैं क्या। पहले तो भाई मैं आपको रेफरेंस दे देता हूं। तो देखो यहां पे ये बताया गया है कि this is the most stable form, दोनों एक्सियल इस फॉर्म में होते हैं। तो देखो इस रिंग के लिए ये तो एक्सियल नजर आ ही रहा है, उसी प्रकार मैं अगर आपको इसकी भी कॉपी बना के दिखाऊं यहाँ पे तो आपको अच्छे से समझ पाएंगे, आप रिलेट कर पाएंगे कि हाँ कैसे ये चीज हुई है यहाँ पे। ऑप्शन नंबर थ्री, ये ऑप्शन नंबर थ्री। अब देखो इसको मैं रोटेट करने जा रहा हूं, इसको मैं रोटेट करने जा रहा हूं, यस ये देख लीजिए, ये देख लीजिए भाई। तो देखो जब मैंने इसको रोटेट किया, जब मैंने इसको रोटेट किया यहां ऐसा, तो ये तो साफ साफ देखो, अगर मैं इसको रिंग नंबर वन बोलता हूं, इसको टू बोलता हूं, रिंग मतलब ये रहा सेम, देखो यहाँ पे this is one, this is one and this is two. इसको देखने से साफ साफ पता लग रहा है कि ये एक्सियल है, एक्सियल है। और जब आप इसको देख रहे हैं, इसके लिए देखो ये वाला जो ग्रुप है नीचे की तरफ है, देखो इसके लिए ये नीचे की तरफ, ये इक्वेटोरियल, तो ये भी एक्सियल है। तो यहाँ पे दोनों के दोनों एक्सियल हैं, इस स्ट्रक्चर में दोनों के दोनों एक्सियल हैं, तो ये मोस्ट स्टेबल कॉन्फॉर्मेशन है, ये आपका मोस्ट स्टेबल कॉन्फॉर्मेशन है। आ रही है बात समझ में? अब यहां पे दिक्कत क्या आ रही है भाई, यहां तो साफ साफ दिख रहा है, यहां तो साफ साफ दिख रहा है, देखो इसमें तो दोनों के दोनों डबल बॉन्ड एक में आ गए, ये तो प्रोडक्ट ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, ये तो प्रोडक्ट ही एग्जिस्ट नहीं करेगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था ऑप्शन नंबर थ्री। इसको लेके देखिए भाई एक्सप्लेनेशन गिवन है, ये मैंने विकिपीडिया का सोर्स लिया भाई, विकीपीडिया, विकीपीडिया पे अवेलेबल है, आप विकीपीडिया पे जाके लिखना एनोमेरिक इफेक्ट, आपको मिल जाएंगी दोनों इमेजेस। ये आपका एक वेबसाइट है, वहां से रेफरेंस लिया गया है, कैम ट्यूब करके है शायद। In, in order of the most and least stable, तो एक्सियल एक्सियल मोस्ट स्टेबल, ये मैंने आपको बताया। इस रिंग के लिए एक्सियल है, बट इस रिंग के लिए इक्वेटोरियल है, तो ये एक्सियल इक्वेटोरियल का पेयर है और ये दोनों इक्वेटोरियल होंगे, तो ये लीस्ट स्टेबल, ये मोस्ट स्टेबल, ये लीस्ट, ये बीच का स्टेबल। कल को आ सकता है भाई, फिर से पूछा जा सकता है, ये स्टेबिलिटी ऑर्डर आपका फिर से पूछा जा सकता है, ये स्टेबिलिटी ऑर्डर आपका फिर से पूछा जा सकता है। रीजन अगेन एनोमेरिक इफेक्ट है ना, अगेन रीजन एनोमेरिक इफेक्ट। तो इसका जो लोन पेयर है वो ऊपर की तरफ है, तो इसका जो सिग्मा स्टार होता है वो ऊपर की तरफ, ये यहां से डोनेट कर सकता है और ये यहां से डोनेट कर सकता है, दोनों यहाँ पे जबरदस्त वाला एनोमेरिक इफेक्ट लगेगा। इस वजह से एक्सियल एक्सियल हाईली स्टेबलाइज होता है, एक्सियल एक्सियल हाईली स्टेबलाइज होता है। तो स्टूडेंट काफी डीप क्वेश्चन मैं कहूंगा। पहले तो भाई आपको ये पता होना चाहिए कि इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा, एंड उसके बाद आपको स्टीरियो केमिस्ट्री का आइडिया होना चाहिए। इस क्वेश्चन को 4 मार्क्स में पूछा जाना चाहिए था, बट ये 2 मार्क्स का क्वेश्चन था और अपने आप में बेहतरीन क्वेश्चन। इसमें एनोमेरिक इफेक्ट स्टीरियो केमिस्ट्री का रोल भी था, एंड आपका, आपको ये भी पता होना चाहिए था कि प्रोडक्ट कैसे बनेगा। Super question, option number 3 is the correct answer, option number 3 is the correct answer. Question number 9 देखिएगा भाई, इसको आप थोड़ा बहुत रिलेट करके बता सकते थे, ये का, काफी हद तक इजी है। The correct statements about the following conformational equilibrium of ketones are this. देखो ऑप्शंस पढ़िए, पहली बात आप ये देखिए, ये बात हो रही है कीटोन्स की, कीटोन के लिए। तो कीटोन कहां दिख रहा है? ये राजी कीटोन यहाँ पे और ये राजी कीटोन। अब आप सभी को पता है यहां डेल नेगेटिव यहां, तो बी के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की पॉसिबिलिटी है। बी के अंदर क्या दिख रहा है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है साफ साफ, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और ए में ये गैप काफी ज्यादा हो गया, तो यहाँ पे इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की पॉसिबिलिटी नहीं है। आ रही है बात समझ में? तो ये क्या कह रहे हैं अभी समझते हैं एक एक बात। ये कह रहे हैं भाई कंफर्मेशनल इक्विलिब्रियम ऑफ कीटोन कहां मतलब आएगा? ये कह रहा है A predominates in DMSO due to the opposing dipole, B predominates in DMSO due to intramolecular. देखिए बेसिकली होता क्या ना, डीएमएसओ डाई मिथाइल सल्फोक्साइड, ये क्या होता है भाई आपका? ये पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट होता है। होता तो पोलर है, क्या होता है ये आपका? इसको बोला जाता है बेसिकली पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट। ये पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट होता है। आइसोऑक्टेन जो होता है ये नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है। क्या होता है भाई आपका? नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है।
अब आप मेरी बात समझिएगा भाई, यहाँ पे अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनी हुई है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो यहाँ पे अगर आप कोई पोलार सॉल्वेंट डालेंगे तो वो क्या करेगा, इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग को डिस्टर्ब करेगा। इसलिए, इसलिए जो बी होगा, बी वो प्री, बी जो होगा वो predominates in isooctane due to intramolecular hydrogen bonding. भाई यहाँ पे इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, अगर यहाँ पे आप पोलर सॉल्वेंट डालेंगे वो इस इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को डिस्टर्ब करेगा, यहाँ पे नॉन पोलर डालोगे वो डिस्टर्ब नहीं करेगा, इसलिए जो बी है वो प्रीडोमिनेट्स करेगा आइसोऑक्टेन के अंदर, यानी कि फोर्थ तो पक्का ठीक है। अगर आपको ये पता लग गया कि फोर्थ ठीक है, इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन को हटा दीजिए एंड थर्ड ऑप्शन को हटा दीजिए। स्टूडेंट इस पेपर में मुझे ये देखने को मिला है कि दो ऑप्शंस एलिमिनेट हो रहे थे, बट दो ऑप्शंस में भारी कंफ्यूजन थी, जबरदस्त वाली कंफ्यूजन थी। क्या डीएमएसओ, देखो अगर फोर्थ आ गया तो सेकंड नहीं आ सकता, अगर फोर्थ आ गया तो सेकंड नहीं आ सकता। अब देखना है यहां पे, अब देखो इन दोनों में देखो ए प्रीडो फोर्थ यहां पे भी है और फोर्थ यहां पे भी है। अब कह रहा है जी फर्स्ट आएगा या सेकंड, सेकंड तो आ ही नहीं सकता भाई। देखो क्या फोर्थ और सेकंड दोनों पॉसिबल हो सकते हैं? ऑप्शन ही ऐसा बनाया कि इजीली एलिमिनेट, ये तो आ नहीं सकता। तो क्या करेक्ट आंसर बचेगा? Option number two is the correct answer, option number two is the correct answer, है ना। तो अब देखना यहाँ पे क्या कह रहा है भाई इसमें, A predominates in DMSO due to the opposing dipole interaction. ये बात बिल्कुल सही है भाई, यहाँ पे ड्यू टू अपोजिंग, देखो इस यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो नहीं होगी, इसका भी लोन पेयर है यहाँ पे और इसका भी यहाँ पे लोन पेयर है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अपोजिंग डाइपोल इंटरेक्शंस है। इसको ओवरकम करने के लिए यहाँ पे आप डाई मिथाइल सल्फोक्साइड यानी कि पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट डालिए, जो कि क्या करेगा, एक को प्रोटोनेट करके रखेगा, तो यहाँ पे वो कम होगा। इसलिए इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर बनना था one and fourth, one and fourth he correct होते, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होता option number two. Option number two is the correct answer. Question number ten देखिएगा भाई, अगेन अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया रेफरेंस आप इसका यूज कर सकते थे। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है the correct order of dissociation constant for the hydrates of the following compound. तो भाई यहाँ पे बेसिकली क्या है भाई, जब आप, अ, कार्बोनिल कंपाउंड का हाइड्रोलिसिस करते हैं, हाइड्रेशन करते हैं, तो ये वाले कंपाउंड के फॉर्मेशन होते हैं। तो ये कह रहा जी ये पी है एसिटल्डिहाइड, ये क्या है क्लोरल, और ये आपका एसिटोफिनोन है। तो पूछ रहे हैं डिसोसिएशन कांस्टेंट की वैल्यू का बताइए क्या होगी। तो पहले मैं आपको भाई रेफरेंस दिखाता हूं। देखिए दो तरीके से हो सकता है, जो आप यहाँ पे, अ, हाइड्रोलिसिस करते हैं वो दो तरीके से, वो बेस कैटालाइज्ड भी हो सकता है। तो ये बेस कैटालाइज्ड का मैकेनिज्म देखिए कि सबसे पहले क्या करेंगे, वाटर से क्या निकालेंगे प्रोटॉन, वो एच नेगेटिव अटैक करेगा, जैसे कि न्यूक्लियोफिलिक अटैक होता है ना, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कार्बोनिल्स पे, वैसा ये बनेगा और ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। This is base catalysed. और दूसरा यहाँ पे एसिड कैटालाइज्ड भी आपको देखने को मिलता है रहा।
अब मैं आपको एक बार डाटा दिखाता हूं स्टूडेंट। तो यहाँ पे तीन, तीन कंपाउंड्स, पहली बात तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर डिसोसिएशन, यानी कि ये डिसोसिएशन कांस्टेंट की वैल्यूज हैं, ठीक है। तो इस बुक का रेफरेंस क्या भाई, अगर मैं आपको बताऊं इस बुक का रेफरेंस क्या है, बुक का रेफरेंस मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा भाई, क्या, क्या नाम है इस बुक का, पता नहीं, अ, पता नहीं भाई क्या नाम है। देखो अब मैं आपको डाटा दिखा रहा हूं सीधा। पहले हम बात करते हैं क्लोरल, किसकी बात करते हैं, क्लोरल। क्लोरल कौन होता है भाई, ये वाला, इसी को क्लोरल बोला जाता है। ये जो देख रहे हैं ना क्या वाला, इसी को क्लोरल बोला जाता है, क्लोरल, ठीक है। इसका कॉमन नेम होता है क्या का। तो देखो अगर आप क्लोरल का डिसोसिएशन कांस्टेंट देखेंगे तो ten thirty six, three point six into में टेन की पावर माइनस फाइव, वेरी लो। दूसरा यहाँ पे जो यूज किया गया एसिटल्डिहाइड, तो एसिटल्डिहाइड की वैल्यू होती है ज्यादा, देख लो ये रहा कितनी, eight point zero point eight three, zero point eight three. और तीसरा यहाँ पे यूज किया गया एसिटोफिनोन, एसिटोफिनोन, इसकी जो वैल्यू होती है वो सबसे ज्यादा होती है। तो फिलहाल एक बार डाटा से आंसर निकल गया, एक्सप्लेनेशन भी मैं आपको बताऊंगा क्या आएगी। डाटा से देखिए जो क्लोरल होता है उसकी वैल्यू सबसे कम और सबसे ज्यादा एसिटोफिनोन की। तो this is acetophenone, are की वैल्यू सबसे ज्यादा आएगी, फिर पी की वैल्यू आएगी और क्या की सबसे कम होगी, यानी कि option number two is the correct answer. क्या आएगा student, option number two is the correct answer. अब देखो इसके पीछे क्या रीजन दिया गया है। देखिए भाई ये जो क्लोरल है ना, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ये क्या आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो ये बोला गया है, अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा इसकी थ्योरी को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखिएगा the data, ये बोला गया the data suggest that carbonyl side of the equation is favoured by when R one and R two are electron donating. तो ये बता रहा है अगर ये R one R two electron donating होगी, ये भी इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, ये यहां से डोनेट करेगा और ये रेजोनेंस के थ्रू डोनेट करेगा, सबसे ज्यादा डोनेशन यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे इसका जो डिसोसिएशन कांस्टेंट यानी कि ये काफी ज्यादा स्टेबलाइज है, ये वापिस वहां नहीं जाएगा भाई, ये वापिस नहीं जाएगा, ऐसा आप बोला जा सकता है इसको। तो ये बात है यहाँ पे निकल के आई। तो ये बोला गया the data suggest that the carbonyl side of equation is favored when R1 and R2 are electron donating and disfavored when R1 and R2 is electron withdrawing. The aromatic aldehydes and ketone conjugation of aryl group with the carbonyl stabilize the carbonyl side of equilibrium. आ रही है बात समझ में? यानी कि जो ये दिख रहा था ना बेंजोफिनोन, बेंजोफिनोन में क्या था, इसका कॉन्जुगेशन की वजह से स्टेबलाइजेशन होता, इसलिए आर की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा है, आर का डिसोसिएशन कांस्टेंट सबसे सबसे ज्यादा है। आ रही बात समझ में? मतलब स्टेबिलिटी तो नहीं बोल, बोली जा सकती, स्टेबलाइजर है। The magnitude of the stabilization estimates this this this, और भी बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, बट फिलहाल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जो आना था that is option number two, that is option number two. अब हम चलते हैं भाई क्वेश्चन नंबर इलेवन, मास स्पेक्ट्रोमेट्री। ये आपका मास स्पेक्ट्रोमेट्री का क्वेश्चन था। तो भाई मास स्पेक्ट्रोमेट्री वाले क्वेश्चन आप सभी को पता है कि थोड़े से आइडिया आपको होना चाहिए। ये है भाई, इसको बोला जा सकता इथाइल, सॉरी इसको बोलेंगे two ethyl phenol, two ethyl phenol, ठीक है। तो आपसे बेस पीक पूछी गई है, तो भाई जो सबसे हाईएस्ट पीक होती है, है ना, मास स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम में, वही आपका बेस पीक होती है। तो आइए मैं रेफरेंस यूज करता हूं भाई। सबसे पहले आप देख लीजिए, this is ethyl phen, this is, uh, ethyl phenol. आपको दिख रहा है इथाइल फिनोल, ये रहा जी, ये आपका इथाइल फिनोल है। तो भाई ये स्पेक्ट्रोस्कोपी की एक बुक है, उसका रेफरेंस है। तो इसको जब अगर आप देखते हैं, इसकी जो आपका बेस पीक आ रही है वो एक सौ सात पे आ रही है, एक सौ सात पे। इसका एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन आप यहां से देख सकते हैं। देखिए ये एक इंडियन राइटर की बुक है, वहां पे ये लिखा हुआ है ऐसा, explain the various prominent peaks in the mass spectrum of this. तो ये बोला गया भाई सबसे पहले क्या होता है, in the mass spectrum of ortho ethyl phenol base peak आती है एक सौ सात पे, appears as the result of removal of methyl radical. तो यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट, ये वाला जो मिथाइल रेडिकल है ये लीव कर जाता है, है ना, of methyl radical from molecular ion. ये मोलिकुलर आयन है, एक सौ बाईस मास बाई चार्ज रेशियो है। This is because of that C H three group is lost most readily than alpha hydrogen. तो यहाँ पे भाई अल्फा हाइड्रोजन नहीं, यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप का क्या हो जाता है, डिसोसिएशन। तो उसकी वजह से आपको ये देखने को मिलेगा, ये वाला कॉम्प्लेक्स बनता है और इसकी जो आपका जो पीक आएगी वो एक सौ सात पे आएगी। किस पे आएगी? एक सौ सात पे। तो क्या हुआ लेके एक सौ सात पे आएगी, एक सौ सात यहाँ पे भी और एक सौ सात यहाँ पे भी है। इसका मतलब इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं। अब इन दोनों का, अब पी को देखना भाई, पी, पी को अगर आप देखते हैं, पी के लिए, पी का आप देख सकते हैं ये वाला कंपाउंड है, तो पी की जो बेस पीक आ रही है वो एक सौ चार डिग्री पे आएगी, है ना। जो आपका, जो आपका पी की इसके वाले की जो आएगी वो एक सौ चार पे आएगी। इसके लिए रेफरेंस देखिए, ये रहा यहाँ पे, इसमें इसके लिए रेफरेंस दिया गया है कि ये क्या करता है, ये इन टाइप की रिएक्शन हो गई, ये यहाँ अटैक करेगा, ये यहाँ अटैक करेगा और ये यहाँ से लीव कर जाएगा। तो ये अगर आप देखेंगे ये वाला कॉम्प्लेक्स बनेगा और इसकी वैल्यू जब आप देखेंगे तो वो एक सौ चार डिग्री पे आ रही है, इसकी वैल्यू जा रही है वो एक सौ चार पे आएगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होना था, this is also incorrect. इसकी जो बेस पीक आएगी वो एक सौ चार पे आएगी और इसकी जो बेस पीक आएगी वो एक सौ सात पे आएगी। दोनों के रेफरेंस मैंने आपको यहाँ पे दे दिए हैं, दोनों के रेफरेंस मैंने आपको दे दिए हैं। ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है और लास्ट क्वेश्चन है। अ, अगर हम बात करें पार्ट बी का, है ना, टोटल आपको पता फोर्टी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो लगभग तेरह क्वेश्चन इनऑर्गेनिक के आ गए थे, और 12 क्वेश्चन ऑर्गेनिक के आ गए, 15 और, अ, सॉरी 13 और 12 25 हो गए, तो जो 15 क्वेश्चन है वो फिजिकल केमिस्ट्री से रिलेट करते थे कहीं कहीं। Student this is very unexpected question. मुझे इसकी एक्सप्लेनेशन, मैंने काफी बुक्स देख लिया, काफी इंटरनेट पे इसके लिए सर्च कर लिया, कुछ एक बढ़िया एक्सप्लेनेशन मिली नहीं है, है ना, मुझे कोई बेटर एक्सप्लेनेशन मिली नहीं है। अगर आप में से किसी स्टूडेंट को पता है तो आप जरूर बताइएगा। फिर भी मैं जो क्लोजेस्ट एक्सप्लेनेशन होता है, नियरेस्ट एक्सप्लेनेशन जो हो सकती है, वो आपको बताने की कोशिश करता हूं। Assuming that amide backbone, amide backbone, इस पहले तो इस वर्ड पे फोकस कीजिए। Assuming that the amide backbone of a protein does not play significant role in the binding. तो ये बता रहे हैं भाई, कोई भी प्रोटीन है उसमें जो अमाइड लिंकेज होती है वो कोई बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करती, कौन उसके साथ ऐड होगा नहीं होगा। The amino acid that can effectively recognize HPO42 negative in a protein is, तो वो आपको बताना कि क्या होगा। स्टूडेंट देखिए, पहली बात तो देखो एमाइड लिंकेज दिखनी भी तो चाहिए। यहाँ पे बोला कि एमाइड बैकबोन का कोई रोल नहीं होता, बट ऐसा अमीनो, देखो यहाँ पे अगर ये वर्ड लिखा ना एमाइड बैकबोन, ये कह रहा जी एमाइड बैकबोन का कहीं ना कहीं रोल है। तो देखो यहाँ तो आपको एमाइड लिंकेज दिख नहीं रही। अगर आप देखेंगे एमाइड लिंकेज ये है, एमाइड लिंकेज तो इस टाइप से होती है, तो यहाँ तो कुछ ऐसा दिख ही नहीं रहा इसके अंदर, तो इस, इस, इस ऑप्शन के अंदर तो इसको आप हटा सकते हैं। इसमें भी कुछ नहीं दिख रहा है, इसको हटा सकते हैं। यहाँ पे भी ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, इसको हटा सकते हैं। लेकिन ये देखोगे ना, इसको बोला जाता है भाई आपका ग्वानिन करके, ग्वानिन बोला जाता है। और ये जो पूरा ना, ये आपका एमिनो एसिड होता है एग्रीनिन करके, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लाइक that ऐसा कुछ नजर आ रहा है। और फिर एक और एक्सप्लेनेशन ये निकल के आती है कि भाई अगर आप इसकी पीके ए वैल्यू देखेंगे, है ना, इसकी जो पीके ए वैल्यू होती है, पीके ए वैल्यू वो 12 के आसपास होती है, 12 के आसपास। और इस वाले इस वाले अमीनो एसिड की भी जो वैल्यू होती है पीके ए वैल्यू, वो भी 12 के आसपास होती है। तो इसका आंसर तो 3 दिया गया था भाई, बट प्रॉपर क्या एक्सप्लेनेशन हो सकती है उसका मुझे ज्यादा आइडिया नहीं लग रहा। ये देख सकते हैं आप कि ये वाला जो बेसिक अमीनो एसिड जो कि पॉजिटिव चार्ज रखते हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं एग्रेनिन की अगर आप बात करेंगे यहाँ पे ये वाला, तो इसकी पीके ए वैल्यू आपका 12.10 होती है, 12.10 होती है। इसी प्रकार इसकी भी जो पीके वैल्यू होती है वो 12 के आसपास होती है। तो इसलिए बोला गया है कि ये वाला जो अमीनो एसिड है वो रिकॉग्नाइज करेगा इसके साथ, बट कोई ज्यादा बेटर एक्सप्लेनेशन मेरे पास है नहीं, और मैंने बहुत सारी जगह इसको ढूंढने की कोशिश की तो मुझे एक्सप्लेनेशन मिली भी नहीं है। तो स्टूडेंट अगर आपको इस क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन पता है, बुक का नाम पता है, पेज नंबर पता है, तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी भाई तो बाकी सभी क्वेश्चंस का मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दे दी है। तो ये हमारा पार्ट भी कंप्लीट होता है। Organic Chemistry इस बार टफ पूछी गई थी, अनएक्सपेक्टेड पूछी गई थी। तो फिलहाल हम दो पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। स्टूडेंट अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। ज्यादा अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और जो भी बच्चे नेट की तैयारी करना चाहते हैं वो PadhRe Chemistry ऐप पे जो नेट का कोर्स है इसको तुरंत ज्वाइन करके अपनी तैयारी स्टार्ट कीजिए।
यहाँ पे फ्री डेमो लेक्चर्स अवेलेबल है, पहले आप डेमो लेक्चर्स देख लीजिएगा। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो फिर आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। Thank you.